Samajwadi party विधायक irfan solanki के बाद kanpur पुलिस ने उनकी पत्नी नसीम सोलंकी के खिलाफ जांच के आदेश दे दिए हैं। ये नया मामला 3 जून की हिंसा से जुड़ा हुआ है, जहां पर हिंसा के आरोपी हाजी वसी, जो कि पूरी हिंसा को फंड करने के आरोप में jail में है, उसकी कंपनी में पार्टनर थी नसीम सोलंकी। जब ये बात सामने आई तो irfan solanki ने एक वीडियो जारी किया और सफाई दी कि 2018 में ही उनकी पत्नी ने उस कंपनी से इस्तीफा दे दिया था। अब जो नए कागजात सामने आए हैं उस ये, ये दिखाता है कि 2019 और 20 में एनुअल फॉर्म के तहत नसीम सोलंकी ने मीटिंग्स अटेंड करी कंपनी की, वो भी डायरेक्टर पद की हैसियत से। साथ ही साथ 2019 में एक ऑडिटर की भी नियुक्ति करी गई, वो भी नसीम सोलंकी द्वारा, जब वो इस पूरे कंपनी की डायरेक्टर थी। ये जो नए कागजात सामने आए हैं, इससे प्रश्न उठता है कि जब 2018 में वो रिज़ाइन कर चुकी थी तो 2019 और 20 में उनके डायरेक्टर।